हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज के वीडियो में। आज हम आप लोगों को कराने जा रहे हैं इंटरमीडिएट एग्जामिनेशन 2022 के एनुअल एग्जाम 2022 के एनुअल एग्जाम का मॉडल सेट लेके आए हैं आप लोग के लिए। आप लोग वीडियो के सेशन के लास्ट के अंत तक बनते रह, बने रहिए। हम यहाँ History का मॉडल सेट आप लोगों को कराने जा रहे हैं, जो कि एग्जामिनेशन 2022 के व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हमने कई प्रकार के गेस्ट पेपर, मॉडल सेट और प्रीवियस ईयर के 10 साल के प्रीवियस ईयर के जो भी प्रश्न पूछे गए हैं उसका संग्रह हमने आपके पास प्रस्तुत किया है। बाबू, जब आप लोग एग्जाम देने जाइएगा 2022 में तो आप लोग के सामने ऐसा ही एक, ऐसा ही प्रश्न पत्र आपको मिलेगा। ऐसा नहीं है कि हमने 2022 का पेपर आप लोग को आज ही दे दिया, ठीक ना। ये ऐसा ही आप लोग को प्रश्न पत्र मिलेगा। जैसे कि यहाँ फुल मार्क्स 100 दिया है तो ऐसा भी वहाँ रहेगा, ठीक ना। 138 टोटल क्वेश्चन पूछे जाएंगे बाबू, जिसमें से 100 आपका objective रहेगा, ठीक ना, 30 आपके शॉर्ट क्वेश्चन रहेंगे और 8 आपके लॉन्ग क्वेश्चन रहेंगे, ठीक ना। तो आज हम आप लोग को objective कराने जा रहे हैं, तो वीडियो का सेशन के अंत तक बने रहिए। और जिन बच्चों को कमेंट और जिन बच्चों को क्वेश्चन का आंसर पता है वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर उत्तर दे, ठीक ना। पूरा जितने भी आप लोग को क्वेश्चन का आंसर पता होगा कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा आंसर, ताकि हमें पता चले कि कितने बच्चों को जवाब पहले से ही पता था, ठीक है, कितने बच्चे तैयारी में लगे हुए हैं। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। और देखिए यहाँ कुछ दिया हुआ है कि परीक्षार्थियों द्वारा निर्देश, मतलब कि यहाँ, यहाँ आप लोग को अपने शब्दों में ही उत्तर देना है, जो सब्जेक्टिव का उत्तर देना है, ठीक है। Objective भी अपने ही मन से देना है, तो पहले से तैयारी रहेगा तो भी दीजिएगा, ठीक है ना। तो मेरा मन, मे, मेरा मेन फोकस है आप लोग की तैयारी करवाना, ठीक है। आइए आते हैं यहाँ पे, यहाँ लिखा हुआ है कि सभी बच्चे इस 100 प्रश्नों के उत्तर में से, ठीक ना, 100 प्रश्न के किन्हीं 50 प्रश्नों के ही उत्तर देना है। 100 objective पूछे जाएंगे जिसमें से आपको मात्र 50 का ही उत्तर देना है। बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी है बाबू बिहार बोर्ड की तरफ से, ठीक है। तो चलिए हम क्वेश्चन आप लोग को शुरू करते हैं। यहाँ पे पहला क्वेश्चन की तरफ से हम जाते हैं। आप लोग का सर्वप्रथम जो पहला क्वेश्चन है वो क्वेश्चन है कि हड़प्पा सभ्यता की मुहरें किस चीज़ की बनी है। क्वेश्चन है कि हड़प्पा सभ्यता की मुहरें किस चीज़ की बनी है। जिन बच्चों को क्वेश्चन पता है, जिन बच्चों को अब इस क्वेश्चन का आंसर पता है वो कमेंट बॉक्स में उत्तर जरूर दे, ताकि हमें पता चले कि कितने बच्चों को उत्तर पता है, ठीक है। अब इसका सटीक आंसर हो जाएगा सेलखंडी, ठीक ना, option D will be answer, ठीक ना, इसका आंसर हो जाएगा सेलखंडी, ठीक है। अगला क्वेश्चन हम ध्यान देते हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के व्यू से, ठीक है। आप लोग कमेंट बॉक्स में, में जरूर इसका आंसर दीजिए, ठीक ना। दो नंबर क्वेश्चन है कि बनावली किस राज्य में स्थित है, ठीक है। तो पहले जान लीजिए बाबू कि ये बनावली है क्या। ये बनावली हड़प्पा सभ्यता का एक नगर था, ठीक ना, हड़प्पा सभ्यता का एक नगर था। तो यह किस राज्य में मिला, तो यह भारत के हरियाणा राज्य में मिला, मतलब कि option A will be answer, ठीक ना। ये कहाँ मिला, हरियाणा के, भारत के हरियाणा राज्य में, ठीक ना। तो ऑप्शन ए will be इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है।
अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं कि लोथल किस नदी के किनारे स्थित है, ठीक ना। लोथल किस नदी के किनारे स्थित है? तो लोथल बाबू ये भी एक क्या था, ये भी एक हड़प्पा नगर का, हड़प्पा घाटी सभ्यता का, ठीक ना, एक, एक नगर था जो कि जो कि भोगवा नदी के किनारे बसा हुआ था, ठीक ना। Option C will be answer, Bhogwa नदी के किनारे बसा हुआ था। और लोथल कहाँ था? यह गुजरात में था, ठीक ना। लोथल कहाँ था? यह गुजरात में था, ठीक है। अब हम अगला क्वेश्चन पे ध्यान दीजिए देंगे। चौथा नंबर क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बाबू, ठीक ना, बहुत ही इंपॉर्टेंट। आप लोग बस यहाँ बने रहिए, वीडियो के अंत तक बने रहिए। जिन बच्चों को आंसर पता है कमेंट सेक्शन में आप लोग अपना जवाब देते रहें, ठीक ना। सब लोग बच्चे लाइव जुड़ जाए, ठीक ना, सारे बच्चे लाइव जुड़ जाए। अगला क्वेश्चन है कि सिंधु घाटी के निवासियों को किस धातु का ज्ञात नहीं था, ठीक ना। सिंधु घाटी के निवासियों को किस धातु का ज्ञात नहीं था? तो यहाँ चार धातु के नाम दिए गए हैं, तो इसमें से लोहा का उन लोगों को ज्ञान नहीं था, ठीक ना। ऑप्शन सी, लोहा का ज्ञात नहीं था उन लोगों को, मतलब कि उन लोगों को लोहा के बारे में कोई जानकारी नहीं थी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता है, ठीक है। पांचवें क्वेश्चन है, पांचवा प्रश्न है बाबू कि हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता है? तो ये बाबू हम बता दें आप लोगों की यह कांस्य युग की सभ्यता है, ठीक है। किस युग की सभ्यता है? कांस्य युग की सभ्यता है। ये क्वेश्चन कई बार पूछा है, ठीक ना। यह सोलह में पूछा है, अठारह में पूछा है और बीस में पूछा है। तो, तो बाबू जब ये सम संख्या मतलब कि सोलह अठारह बीस में पूछा है तो बाईस में जरूर पूछेगा कि हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता है, तो यह कांस्य युग की सभ्यता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं कि हड़प्पा संस्कृति आधारित थी। हड़प्पा संस्कृति मतलब कि हड़प्पा किस कल्चर पे आधारित थी, किस कल्चर पे आधारित थी, वहाँ की पेशा क्या था, ठीक ना। तो वो कृषि पर आधारित थी, ठीक ना। Option B will be answer. आप लोगों को यहाँ पे कृषि भरना है कि हड़प्पा की संस्कृति किस पर आधारित थी, तो आप लोग को यहाँ पे कृषि भरना है, ठीक ना, कृषि पर आधारित थी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, अगला प्रश्न है कि हड़प्पा सभ्यता के लोग किसकी उपासना करते थे, ठीक ना। हड़प्पा सभ्यता के लोग किसकी उपासना करते थे, तो यहाँ उपासना का मतलब होता है कि किस देवता की पूजा करते थे, ठीक ना। तो यहाँ पे होगा कि मातृ देवी की लोग पूजा करते थे। यहाँ पे क्या होगा कि option C will be answer, ये लोग मातृ देवी की पूजा करते थे। आप लोगों को पता होगा कि हड़प्पा नगर से एक ऐसी मूर्ति मिली है जिसके गर्भ से पौधा निकला हुआ है, ठीक ना, जिसके गर्भ से पौधा निकला हुआ है। तो ये लोग कहाँ किसकी पूजा करते थे, मातृ देवी की पूजा करते थे। अगला प्रश्न पर हम ध्यान देते हैं बाबू कि हड़प्पा सभ्यता का स्वरूप क्या है, ठीक है। हड़प्पा सभ्यता का स्वरूप क्या है, स्वरूप का मतलब कि वो किस प्रकार का सभ्यता था, ठीक ना। वो ग्रामीण सभ्यता था कि शहरी सभ्यता था कि भोजन संग्राहक सभ्यता था कि कबीलाई सभ्यता था। तो बता दे बाबू कि यह शहरी सभ्यता, ठीक ना। शहरी के जगह आपको ऑप्शन में नगरीय भी लिख सकता है, ठीक ना, तो दोनों होगा, ठीक ना। यह शहरी सभ्यता था। Option B will be answer, ठीक ना। इसका आंसर क्या होगा, बी होगा। आप लोग को बेहिचक रहना है बाबू, आप हमारे यूट्यूब चैनल पर बने रहिए, यहाँ पे सब चीज़ की तैयारी कराया जाएगा, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, सब चीज़ का ऑब्जेक्टिव से लेकर सब्जेक्टिव तक तैयारी होगा। आप लोग कमेंट बॉक्स में आप लोग अपना आंसर देते रहिए, जवाब देते रहिए, लाइव सेशन में दोस्तों के साथ जुड़े रहिए और जिन जो लोग सब्सक्राइब नहीं किए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
ठीक है ना। बहुत मजा आने वाला है आगे, बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन प्रश्न है, ठीक है ना, जो कि बहुत एग्जाम के व्यू से बहुत ही, ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगला हम क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं, हैं कि हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा नगर कौन है, ठीक है। हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा नगर कौन है, तो यहाँ पे बाबू बहुत ही मतलब उलझा देने वाला क्वेश्चन है, ठीक है ना। हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा नगर, इसका आंसर होगा बी, ठीक है ना, मोहनजोदड़ो। क्या होगा? मोहनजोदड़ो सबसे बड़ा नगर था यहाँ का, ठीक है। चलिए बहुत अच्छा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि 10 नंबर प्रश्न है कि हड़प्पा सभ्यता की सर्वप्रथम खोज किसने की। इस क्वेश्चन को तो बाबू आप लोग को पी कर रख देना है, ठीक है ना, घोर के पी लेना है, क्योंकि ये क्वेश्चन हर साल पूछता है, लिखित है कि यह हर साल पूछा है, ठीक है ना, कि हड़प्पा सभ्यता की सर्वप्रथम खोज किसने की थी। तो इसका खोज बी मतलब कि दयाराम साहनी ने किया था, ठीक है ना। कौन किया था? दयाराम साहनी ने। और दयाराम साहनी ने कब किया था? तो 1921 ईस्वी में। तो यहाँ बाबू आप लोग को दो आंसर तैयार हो गया कि हड़प्पा सभ्यता की सर्वप्रथम खोज किसने की थी, तो दयाराम साहनी ने की थी, और कब की थी, तो 1921 ईस्वी में की थी, ठीक है। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न ग्यारह पे ध्यान देते हैं कि हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है, ठीक है। हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है बाबू, यहाँ बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है, तो हड़प्पा रावी नदी के किनारे है, ठीक ना। बाबू आप लोग जानिएगा कि हड़प्पा का दूसरा नाम है सिंधु घाटी सभ्यता, ठीक ना। हड़प्पा सभ्यता का दूसरा नाम है सिंधु घाटी सभ्यता। तो सिंधु घाटी सभ्यता के नाम से बच्चे सबको पता लगता है कि हड़प्पा सिंधु नदी के किनारे है, लेकिन हड़प्पा सिंधु नदी के किनारे नहीं है, हड़प्पा रावी नदी के किनारे है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि मौर्य वंश का संस्थापक कौन था। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक ना। ये हर हर साल पूछता है, ठीक ना, गैप दे दे के पूछता है, ठीक ना। कभी सत्रह में पूछा तो उन्नीस में पूछा तो फिर तेईस में बाईस में से ही पूछता है, ठीक ना। तो मौर्य वंश का संस्थापक कौन सा है, कौन था, ठीक ना। मौर्य वंश का संस्थापक शासक कौन था, तो यहाँ पे देखेगा कि चंद्रगुप्त मौर्य था, तो इसने मौर्य वंश की स्थापना की, ठीक ना। कौन किया? सी, चंद्रगुप्त मौर्य किया था, ठीक ना। और इसने कब किया था? 322 ईसा पूर्व में किया था, 322 बीसी में किया था। हाँ, मौर्य वंश की स्थापना किसको हराकर? सिकंदर को हराकर, ठीक है। आगे हम देखते हैं तेरह नंबर क्वेश्चन कि क्षेमेंद्र की रचना कौन सी है, ठीक ना। क्षेमेंद्र की रचना कौन सी है, तो बाबू क्षेमेंद्र की रचना है बृहत कथा मंजरी, ठीक ना, ऑप्शन सी है। ये ये क्वेश्चन आप लोग के सामने बाबू नया लग रहा होगा क्योंकि ये बहुत नया क्वेश्चन है और इस वर्ष आने की इसका बहुत चांसेस है, ठीक ना। क्षेमेंद्र की रचना कौन सी है? बृहत कथा मंजरी। आप लोग को आंसर पता है तुरंत आप लोग कमेंट बॉक्स में जवाब दीजिए, पूरा कमेंट में आप लोग अपना आंसर दीजिए ताकि हमें पता चले कि कितने बच्चों को आंसर पता था और कितना बच्चों को नहीं है। जो लोग को नहीं है वो लोग दीजिए, गलत होगा हम हैं आपको सुधारने के लिए, ठीक ना, बताने के लिए हैं यहाँ पे। चौदह नंबर क्वेश्चन है कि प्रश्न है कि इंडिका किसकी रचना है, ठीक ना। अब वो इंडिका एक पुस्तक की नाम है जो लिखा गया था, ठीक ना। तो ये लिखा गया था मेगास्थनीज के द्वारा, ठीक ना। अब ये मेगास्थनीज कौन था, तो ये मेगास्थनीज चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में राजदूत बन के आया था, ठीक ना। किसके दरबार में? चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में राजदूत बन के आया था। तो आप लोग को दो चीज़ यहाँ पता हो गया कि इंडिका किसकी रचना है, मेगास्थनीज की, और ये किसके दरबार में राजदूत बन के आया था, तो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में राजदूत बन के आया था, ठीक है।
अगला देखते हैं पंद्रह नंबर। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है कि धम्म की शुरुआत किस शासक ने किया था? धम्म की शुरुआत, धम्म का शुरुआत, धम्म का मतलब होता है कि बाबू धर्म, ठीक ना। धर्म की शुरुआत किस शासक ने किया था? तो धर्म का शुरुआत आप लोग बता दें कि अशोक ने किया था, बी, ठीक ना। इसका आंसर क्या होगा? बी, अशोक। अशोक ने अपने संपूर्ण जीवन काल में बाबू मात्र एक ही लड़ाई लड़ा था, ठीक ना, कलिंग। राजा बनने के बाद से इसने एक ही लड़ाई लड़ा, वो भी कलिंग। इसमें जब डेढ़ लाख से अधिक लोगों का जब नरसंहार हुआ तो उसका हृदय पिघल गया और उसने उस और उसने उसके बाद से क्या हुआ कि लड़ाई उड़ाई छोड़ दिया और धर्म की तरफ अग्रसित हो गया, ठीक ना। और कौन सा धर्म लिया? तो इसने बौद्ध धर्म को अपनाया, ठीक ना। किसको? बौद्ध धर्म को अपनाया। तो दो चीज़ यहाँ से आप लोग का ज्ञान हो गया कि धर्म की शुरुआत किस शासक ने किया था? अशोक ने किया था। और अशोक ने किस धर्म का प्रचार और किस धर्म को मानने वाला था? तो यह बौद्ध धर्म को मानने वाला था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं सोलह नंबर कि किस गुप्त शासक को लिच्छवी दोहित्र कहा जाता है, ठीक ना। किस गुप्त शासक को लिच्छवी दोहित्र कहा जाता है? तो बाबू आप लोग को बता दें कि हम समुद्रगुप्त को लिच्छवी दोहित्र कहते हैं। लिच्छवी दोहित्र का मतलब होता है कि लिच्छवी चंद्र चंद्रगुप्त चंद्रगुप्त के पत्नी का नाम था, ठीक ना, और लिच्छवी की ओर रहने वाली थी। तो समुद्रगुप्त चंद्रगुप्त का बेटा था, ठीक ना। समुद्रगुप्त किसका बेटा था? चंद्रगुप्त और लिच्छवी का, तो इसीलिए इसे लिच्छवी दोहित्र कहा जाता है, ठीक ना। अगला क्वेश्चन देखिएगा सत्रह नंबर कि गुप्त काल में हस्ती सेना का के प्रधान को क्या कहते थे, ठीक ना। गुप्त काल में हस्ती सेना को प्रधान को क्या कहते थे? हस्ती सेना का मतलब कि हाथी के सेना के प्रधान को क्या कहते थे? तो इसका आंसर होगा महापीलुपति, ठीक ना। Option C will be answer, महापीलुपति कहा जाता था हाथी सेना के प्रधान को, ठीक है। अब अठारह नंबर देखेंगे कि निम्न में से महिला संत थी, महिला संत कौन थी, ठीक ना। निम्न में से महिला संत थी, इसमें से कौन महिला थी जो संत थी? तो आप लोग बता दें कि इनमें से मीरा, मीरा जो कि कृष्ण जी की भक्त थी तो ये भी महिला संत थी। अंडाल, अंडाल विष्णु जी के भक्त थी, ठीक ना, तो ये भी महिला संत थी। और कराईकल, कराईकल शिव जी की भक्त थी, तो ये भी महिला संत थी। मतलब कि ये तीनों जो महिला का नाम दिया है ये लोग तीनों संत थे। मीरा कृष्ण की भक्त थी, अंडाल विष्णु की, कराईकल शिव की। तो इसका क्या आंसर हो जाएगा? डी, मतलब कि आंसर क्या हो जाएगा? Answer D will be answer, क्या हो जाएगा इसका आंसर? डी हो जाएगा, ठीक ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि उन्नीस नंबर क्वेश्चन है कि समुद्रगुप्त की तुलना किस यूरोपीय शासक से की जाती है, ठीक है। समुद्रगुप्त की तुलना किस यूरोपीय शासक से की जाती है? तो समुद्रगुप्त की तुलना नेपोलियन से की जाती है, ठीक ना। Option A will be answer, ठीक ना। क्या होगा? नेपोलियन से की जाती है। आपको बता दें बाबू कि समुद्रगुप्त के बारे में कहा जाता है कि इसका घोड़ा तीनों समुद्र का पानी पीता था, ठीक ना, तीन महासागर का पानी पीता था। तो इसका तो आप लोग बता दें कि ऐसा अगर क्वेश्चन पूछ दे कि किस राजा का घोड़ा तीन समुद्र का पानी पीता था, तो है समुद्रगुप्त, ठीक ना। इसका इच्छा थी कि हम पूरे विश्व पे राज करें, पूरे विश्व को विजित बना ले, और इसने ऐसा ही किया था। पूरे भारत के दक्षिण भारत पे इस, इसका विजय था, ठीक ना। इसीलिए इसे कहा गया कि समुद्रगुप्त को, इसलिए इसको कहा गया कि भारत का नेपोलियन, ठीक ना।
अगला क्वेश्चन देखिएगा कि चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु कहाँ हुई थी, ठीक ना। चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु कहाँ हुई थी? आप लोग को बता दे बाबू कि चंद्रगुप्त मौर्य जिसने मौर्य साम्राज्य की स्थापना की थी, हमने ऊपर आप लोग को बताया है, ठीक ना, कि मौर्य साम्राज्य की संस्थापक था ये, और इसकी मृत्यु कहाँ हुई थी? तो इसकी मृत्यु श्रवण बेलगोला में हुआ था। अब ये श्रवण बेलगोला कहाँ है? ये श्रवण बेलगोला कर्नाटक में है, ठीक ना, कर्नाटक में है। और इसने जैन धर्म से संबंधित था, ठीक ना, जैन धर्म से संबंधित था चंद्रगुप्त मौर्य। जैन धर्म के भद्रबाहु के साथ दक्षिण भारत के कर्नाटक के श्रवण बेलगोला में जाकर इसने क्या किया कि अपना शरीर त्याग दिया, ठीक है। तो आप लोग को पता हो गया कि चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु कहाँ हुई थी, तो श्रवण बेलगोला में हुआ था। यह जैन धर्म से संबंधित था। कौन? चंद्रगुप्त मौर्य जैन धर्म से संबंधित था, ठीक है। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं कि चंद्रगुप्त मौर्य किस धर्म को मानता था, ठीक है। चंद्रगुप्त मौर्य किस धर्म को मानता था? तब बाबू हमने ऊपर के वीडियो में बताया आप लोगों को कि यह जैन धर्म से संबंधित था, तो option C will be answer, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा बाईस, अशोक किस धर्म को मानता था, ठीक है। अशोक किस धर्म, धर्म को मानता था? तो अशोक बाबू बौद्ध धर्म को मानता था। हमने ऊपर वीडियो में आप लोगों को बताया ऊपर क्वेश्चन में कि अशोक बौद्ध धर्म को मानता था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है तेईस नंबर क्वेश्चन कि मौर्य वंश का अंतिम राजा कौन था, ठीक है ना। मौर्य वंश का अंतिम राजा कौन था? तो आप लोग यहाँ आंसर हो जाएगा बृहद्रथ, ठीक ना। Option D will be answer, option D इसका आंसर होगा। मौर्य वंश का अंतिम राजा कौन था? बृहद्रथ था, ठीक है। चौबीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि वासुदेव कृष्ण किस वंश के थे, ठीक ना। वासुदेव कृष्ण किस वंश के थे? तो ये मौर्य वंश के नहीं थे, गुप्त वंश के नहीं थे, सातवाहन वंश के नहीं थे, तो वृष्णि वंश के थे, मतलब कि यह जदुवंशी वंश के थे, ठीक ना। याद रखिएगा, जहाँ वृष्णि होगा वहाँ सही है, जहाँ जदुवंशी होगा वहाँ सही है, ठीक ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं पच्चीस नंबर। पच्चीस नंबर प्रश्न है कि पाँच पांडवों में सबसे बड़ा कौन था, ठीक ना। आप लोगों को तो महाभारत देखे होंगे, पूरे लॉकडाउन में दो दो महाभारत चला था, एक न्यू वाला एक पुराना वाला। तो आप लोग को पता होगा कि पांच जो पांडव भाई थे उनमें सबसे बड़ा कौन था? तो सबसे बड़ा युधिष्ठिर थे, ठीक ना, जो कि अपने धर्म के नाम, सत्य और सत्यवादी और धर्म के राह पर चलने में बहुत इनका पब्लिसिटी था, ठीक ना। युधिष्ठिर क्या थे? पांडव में सबसे बड़े थे, ठीक ना। अगला क्वेश्चन है छब्बीस नंबर क्वेश्चन कि पंचाली किसका उपनाम था, ठीक है। पंचाली किसका उपनाम था? आपको बता दें पंचाली किसका उपनाम था, तो पंचाली द्रौपदी का उपनाम था, ठीक ना। द्रौपदी कौन थी? तो तो द्रौपदी पंचाल की एक राजकुमारी थी, ठीक ना। पंचाल एक राज का नाम था, यहाँ की यह राजकुमारी थी, ठीक ना। तो इनकी शादी के लिए स्वयंवर रचा गया था। स्वयंवर में था कि जो मछली की आंख में भेद देगा वो उनकी शादी कर लेगा, ठीक ना। तो ये काम अर्जुन ने किया, ठीक ना। जब अर्जुन द्रौपदी को लेके आए तो कुंती ने आदेश दिया कि आप पांचों भाई आपस में बांट लीजिए, तो जिससे इनके शादी पांचों भाई से हो गई, ठीक है। और ये पंचाल राज की रहने वाली थी, इसीलिए इन्हें इनका क्या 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 बोला गया, पंचाली बोला गया, ठीक है। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि संकर्षण किसका दूसरा नाम था, ठीक ना। संकर्षण किसका दूसरा नाम था? तो बता दे बाबू कि संकर्षण बलराम का दूसरा नाम था, ठीक ना। बलराम, बलराम श्री कृष्ण के बड़े भाई बलराम का दूसरा नाम संकर्षण था, ठीक है।
ऐसे ही बने रहिए बाबू, जिनको आंसर पता है कमेंट बॉक्स में अपना आंसर देते रहिए, ठीक ना। और किस वीडियो पे, किस सब्जेक्ट पे आप लोग को वीडियो चाहिए कमेंट बॉक्स में दीजिए और लास्ट तक बने रहिए, बहुत इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग है, ठीक ना। आगे आप लोग को जिस तरह डिफाइन कर रहे हैं उस तरह बहुत एक क्वेश्चन से हम दो दो क्वेश्चन आप लोग को बता रहे हैं, ठीक ना, कितना बेनिफिट हो रहा है, थोड़ा बने रहिए, ठीक ना। वीडियो को लास्ट तक देखिए और यहीं पे आप लोग को इसको याद करिए, ठीक ना। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है कि भीष्म पितामह का मूल नाम क्या था। मूल नाम का मतलब कि इनका शुरू का बचपन का आधार नाम क्या था, ठीक ना। तो ये था देवव्रत। भीष्म पितामह के मूल नाम क्या था, देवव्रत था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा उनतीस नंबर क्वेश्चन कि सबसे पहले अवतारवाद सिद्धांत का निरूपण कहाँ किया गया, ठीक है। सबसे पहले अवतारवाद सिद्धांत का निरूपण कहाँ किया गया, तो अवतारवाद सिद्धांत का निरूपण बाबू ऋग्वेद में किया गया। कहाँ किया गया, ऋग्वेद में। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, ठीक है। सबसे पहले अवतारवाद का सिद्धांत कहाँ दिया गया, ऋग्वेद में दिया गया, ठीक ना। अगला क्वेश्चन देखिएगा, देखिएगा कि महाभारत की रचना किस भाषा में हुई है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक ना बाबू, यहाँ से बहुत सारा क्वेश्चन पूछता है। महाभारत की रचना किस भाषा में हुई है, तो महाभारत की रचना संस्कृत में हुई है, ठीक ना, संस्कृत भाषा में हुई है। अब एक और क्वेश्चन पूछता है कि महाभारत की रचना किसने की है, तो महाभारत की रचना वेद व्यास ने की है, ठीक ना, वेद व्यास ने की है। यहाँ से दो क्वेश्चन आप लोग को बन गया, महाभारत की रचना किस भाषा में हुई है, संस्कृत में, महाभारत की रचना वेद व्यास ने की है। एक और क्वेश्चन जान लीजिए कि महाभारत की युद्ध कितना दिन हुआ था, तो अट्ठारह दिन। कितना दिन हुआ था, अट्ठारह दिन हुआ था। महाभारत का युद्ध कितना दिन चला था, अट्ठारह दिन, ठीक है। अगला देखते हैं इक्कीस नंबर क्वेश्चन, भगवत गीता का उपदेश कहाँ दिया गया था, ठीक ना। भगवत गीता का उपदेश कहाँ दिया गया था, तो बाबू बता दें कि भगवत गीता का उपदेश कुरुक्षेत्र के मैदान में दिया गया था। कुरुक्षेत्र के मैदान में जब अर्जुन युद्ध कर रहे थे और उनके सारथी श्री कृष्ण उनका सारथी बने थे, तो उसी मैदान में श्री कृष्ण ने अर्जुन को भगवत गीता का उपदेश दिया था, ठीक है। तो option A will be answer, ठीक है, बहुत अच्छा, ठीक ना। ऐसे ही बने रहिए बाबू आप लोग, वीडियो को लास्ट तक देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग के फायदे के लिए, यूजफुल के लिए कंटेंट है ये, ठीक है। पुराणों की संख्या कितनी है, अगला क्वेश्चन है पुराणों की संख्या कितनी है, तो पुराणों की संख्या अठारह है, ठीक है, सबको पता है कि पुराणों की संख्या अठारह है, ठीक है। गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बाबू, ठीक है ना। गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था, तो गौतम बुद्ध का जन्म कपिल वस्तु के लुम्बिनी में हुआ था, ठीक ना। Option A will be answer, ठीक ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं चौंतीस नंबर क्वेश्चन की महावीर ने पार्श्वनाथ के सिद्धांत में नया क्या जोड़ा, ठीक ना। महावीर ने पार्श्वनाथ के सिद्धांत में नया क्या जोड़ा, तो इस क्वेश्चन को समझिएगा। महावीर कौन थे, जैन धर्म के संस्थापक थे और जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर थे, ठीक ना। और पार्श्वनाथ कौन थे, ये तेईसवें तीर्थंकर थे। तो पार्श्वनाथ ने तीन सिद्धांत, चार सिद्धांत दिया था, ठीक ना, जैन धर्म के प्रति चार सिद्धांत दिया था। लेकिन जब महावीर चौबीसवें तीर्थंकर आए, इन्होंने जैन धर्म की स्थापना किया, तो इन्होंने इसमें एक सिद्धांत और जोड़ा, क्या जोड़ा, ब्रह्मचर्य जोड़ा, ठीक ना। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, ठीक है। तो आप लोग को बता दें कि महावीर ने पार्श्वनाथ के सिद्धांत में नया सिद्धांत क्या जोड़ा, तो ब्रह्मचर्य जोड़ा, ठीक ना। Option B will be answer. जिन बच्चों का बी ऑप्शन आया है वो सही है, ठीक है। आप लोग कमेंट बॉक्स में उत्तर देते रहिए, ठीक ना। लाइव सेशन है, आप लोग, आप लोग चैनल को जो लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो लोग सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक ना। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए दोस्तों के पास, जिन दोस्तों के पास वीडियो नहीं पहुंचा उनके पास पहुंचाइए ताकि उनको भी फायदा हो, ठीक है। ये क्वेश्चन है पैंतीस नंबर की श्वेतांबर और दिगंबर किस धर्म से संबंधित है।
श्वेतांबर और दिगंबर का संबंध किस धर्म से है? तो ये बाबू श्वेतांबर और दिगंबर जैन धर्म से है, ठीक है ना। बता दें कि जैन धर्म का दो भाग बढ़ गया था, एक श्वेतांबर हो गया और एक दिगंबर हो गया। श्वेतांबर लोग श्वेत वस्त्र धारण करते थे और दिगंबर नग्न रहते थे, नग्न मतलब कि नंगा रहते थे, ठीक है। तो आप लोगों को पता हो गया कि यह श्वेतांबर दिगंबर किस धर्म से संबंधित है? जैन धर्म से, ठीक है। अगला क्वेश्चन, त्रिपिटक किस धर्म से संबंधित है? त्रिपिटक किस धर्म से संबंधित है? बहुत बार क्वेश्चन पूछा है बाबू, ठीक ना। त्रिपिटक आप लोग को बता दें कि बौद्ध धर्म से संबंधित है, किससे? बौद्ध धर्म से। Option A will be answer, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं सैंतीस नंबर कि आर्यों की सभ्यता किस नाम से जानी जाती है, ठीक ना। तो आर्यों की सभ्यता बाबू वैदिक काल के नाम से जानी जाती है। ये आर्य कहाँ से आए थे? मध्य एशिया से आए थे, ठीक ना। आप लोग उससे क्वेश्चन पूछता है कि आर्य कहाँ से आए थे, तो आर्य मध्य एशिया से आए थे और ये, ये इनके द्वारा जो सभ्यता बनाई गई थी वह वैदिक काल की सभ्यता थी, ठीक है। अब देखिएगा कि आर्यों का सबसे प्रमुख पशु कौन था, ठीक ना। आर्यों का सबसे प्रमुख पशु कौन था? आर्यों का सबसे प्रमुख पशु बाबू यहाँ पे गाय था, ठीक ना। A A option A will be answer, ठीक ना, गाय थी। ये लोग गाय का बहुत ध्यान रखते थे, ठीक ना। अतः आर्यों का सबसे प्रमुख पशु कौन था? गाय था, ठीक है। अब देखते हैं उनचालीस नंबर क्वेश्चन, आर्यों का प्रिय पेय क्या था? प्रिय पेय, प्रिय पेय का मतलब कि प्रिय चीज जो ये लोग हमेशा पीने की चाह रखते थे, ठीक ना। तो आर्यों का प्रिय पेय क्या था? सोमरस। जैसे हम लोग क्या है, हम लोग अभी क्या सबसे ज़्यादा पीना चाहते हैं, तो हम लोग क्या पीना चाहते हैं? कोका कोला, ठीक ना। क्या पीना चाहते हैं? कोका कोला पीना चाहते हैं, ठीक है। तो ये हमारा प्रिय पेय हो गया। तो उसी तरह आर्यों का प्रिय पेय क्या था? उसी तरह आर्यों का प्रिय पेय क्या था? सोमरस था, ठीक ना। ये लोग सोमरस पीना चाहते थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा चालीस नंबर क्वेश्चन, ऐसे ही बने रहिए बाबू, ठीक ना। आप लोग, आप लोग के लिए ही फायदा है, ठीक है। महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण कहाँ हुआ, प्राप्त हुआ था, ठीक ना। महापरिनिर्वाण कहाँ प्राप्त हुआ? महापरिनिर्वाण का मतलब होता है कि इनकी मृत्यु कहाँ हुई, ठीक ना। तो इनकी मृत्यु कुशीनगर में हुई, ठीक ना। तो महापरिनिर्वाण कहाँ हुआ? कुशीनगर में हुआ, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं इकतालीस नंबर की, इकतालीस प्रश्न देखते हैं कि नूरजहाँ का असली नाम क्या था? नूरजहाँ, नूरजहाँ कौन थी? तो यह जहांगीर की पत्नी थी और इसका असली नाम क्या था? तो इसका असली नाम मेहरुनिसा बेगम था। Option C will be answer, याद रखिएगा, ये नाम बहुत याद नहीं होता है, ठीक ना। तो इसका आंसर क्या होगा? मेहरुनिसा बेगम, ठीक है। नूरजहाँ का असली नाम क्या था? मेहरुनिसा बेगम, ठीक है। अब देखिएगा बयालीस नंबर क्वेश्चन कि आइन ए अकबरी के लेखक कौन थे? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बाबू, ठीक ना। आपको बता दें कि अकबर तो अनपढ़ था, अकबर पढ़ा लिखा नहीं था, ठीक ना। अकबर क्या था? पढ़ा लिखा नहीं था, ठीक है। तो यहाँ पे आइन ए अकबरी के लेखक कौन थे? तो आइन ए अकबरी अकबर के नौ रत्नों में से एक रत्न थे अबुल फजल, ठीक ना। तो अबुल फजल के द्वारा ये लिखा गया था आइन ए अकबरी, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? अबुल फजल, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि तंबाकू के सेवन पर किस शासक ने प्रतिबंध लगाया था, ठीक है। तंबाकू के सेवन पर किस शासक ने प्रतिबंध लगाया था? तो तंबाकू के सेवन पर जहांगीर ने प्रतिबंध लगाया था, ठीक ना। कौन किसने लगाया था? जहांगीर ने प्रतिबंध लगाया था, लेकिन यह प्रतिबंध रुका नहीं, ठीक है।
आगे देखिएगा चौवालीस नंबर क्वेश्चन कि आइन ए अकबरी कितने भागों में विभक्त था, ठीक ना। तो आइन ए अकबरी तीन भागों में विभक्त था, ठीक ना। कितने भागों में? तीन भागों में, खंड एक, खंड दो और खंड तृतीय, ठीक ना। और खंड तृतीय को हमने क्या बोला? आइन ए अकबरी बोला, ठीक ना। और आइन ए अकबरी कौन लिखा था? अबुल फजल लिखे थे, ठीक है। तो ये तीन भागों में विभक्त था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि आइन ए अकबरी में अकबर के कितने का कितने सूबों का वर्णन है, ठीक ना। आइन ए अकबरी में अकबर काल में कितने सूबों का वर्णन है? तो लोग बता दें कि बारह सूबों का वर्णन है, ठीक है। Option B will be answer, बारह सूबों का वर्णन है, ठीक ना। अब देखिएगा अगला क्वेश्चन है छियालीस नंबर कि भारत आने से पहले बाबर कहाँ का शासक था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो, ठीक ना। भारत आने से पहले बाबर कहाँ का शासक था? बाबर जो कि 1526 ईस्वी में भारत आया था पानीपत के प्रथम युद्ध के बाद से, तो यह उसके पहले फरगना का शासक था, ठीक ना। कहाँ का था? फरगना का शासक था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि अकबर ने टोडरमल को दीवाने अशरफ कब नियुक्त किया, ठीक ना। अकबर ने टोडरमल को दीवान अशरफ कब नियुक्त किया गया? तो यह पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में इसने नियुक्त किया था, ठीक ना। अकबर ने टोडरमल को दीवान अशरफ कब नियुक्त किया था? पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं बाबू, अड़तालीस नंबर क्वेश्चन कि औरंगजेब ने अपने जीवन का अंतिम भाग कहाँ बिताया था? औरंगजेब ने अपने जीवन का अंतिम भाग कहाँ बिताया था? तो आपका का आंसर हो जाएगा दक्षिण भारत में, ठीक है ना। Option D will be answer, यह दक्षिण भारत में बिताया था, ठीक है। अब उनचास नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि भारत का मुगल, भारत का प्रथम मुगल शासक कौन था, ठीक ना। भारत में आने वाला जो प्रथम मुगल शासक था वो कौन था? तो आप लोग को पता है कि बाबर था, ठीक ना। बाबर पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में, पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में प्रथम पानीपत का युद्ध लड़ा और वहीं से मुगल शासक आपके देश में शुरू हुआ, ठीक ना। तो प्रथम शासक कौन हुआ? बाबर हुआ, ठीक है। अब क्वेश्चन है पचास नंबर कि प्रश्न है कि अकबर ने दीन इलाही कब धर्म कब शुरू किया, ठीक ना। अकबर ने दीन ए इलाही कब शुरू किया? तो ये दीन ए इलाही क्या है बाबू? तो दीन ए इलाही एक धर्म है, ठीक ना, धर्म है। अकबर ने क्या किया कि सारे धर्म के जो भी ग्रंथ है, ठीक ना, हिंदू धर्म का ग्रंथ है, मुसलमान धर्म का ग्रंथ, इस्लाम धर्म का ग्रंथ, सिख का, ईसाई का, सभी पढ़ा और उससे संतुष्ट नहीं हुआ तो उसने एक अपना नया धर्म चलाया, दीन ए इलाही धर्म चलाया, ठीक ना। और बोला कि इससे सारे लोग इसको अपनाएं और सारे लोग खुशी से रहें, ठीक ना। तो यह पंद्रह सौ बयासी में इसको शुरू किया गया था, पंद्रह सौ बयासी ईस्वी में इसको शुरू किया गया था, ठीक है। अब इक्यावन नंबर क्वेश्चन है और लास्ट क्वेश्चन है बाबू कि ताजमहल का निर्माण किसने करवाया था? तो ताजमहल का निर्माण किसने करवाया था? तो शाहजहां ने करवाया था, ठीक ना। किसने करवाया था? शाहजहां ने करवाया था। यह अपनी पत्नी मुमताज महल के याद में करवाया था, ठीक ना, जिसकी मृत्यु सोलह सौ बत्तीस ईस्वी में हुई थी, ठीक है। तो उनकी याद में इन्होंने ताजमहल बनवाया था। तो वीडियो यहाँ पे सेशन कंप्लीट होता है बाबू। पचास क्वेश्चन का आज हमने आप लोग को सेट करवाया, पचास नंबर इसका ये है पार्ट वन, ठीक है बाबू। ये क्या है?
ये है पार्ट वन, ठीक है ना। इसका पार्ट टू आप लोग के सामने बहुत जल्दी प्रस्तुत होगा, ठीक है। इसका पार्ट टू आप लोग के पास बहुत ही जल्दी हम प्रस्तुत करेंगे, ठीक ना। ये पार्ट वन है, ठीक है, पार्ट वन, ठीक है। इसके बाद हम आप लोग को पार्ट टू जरूर देंगे, ठीक है। आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहिए और बताइए कि वीडियो आज का कैसा लगा। आई होप आप लोग को बहुत अच्छा लगा होगा, ठीक ना। वीडियो के सेशन में आप लोग कमेंट करके जवाब दीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और दोस्तों के पास शेयर कीजिए ताकि उनके पास ये पचास का पचास क्वेश्चन पहुँचे। फिर हम पार्ट टू लेके आएंगे, ठीक ना। आप लोग के बोलने के बाद कि कितना अच्छा वीडियो लगा, पार्ट टू लेके आएंगे बहुत जल्द, ठीक है। और आप लोग को जिस सब्जेक्ट पे वीडियो चाहिए, history, geography, polity, economics, Hindi, English, बोलिएगा, ठीक ना। कमेंट सेक्शन में जवाब दीजिए, हम सब लेके आएंगे। पाँच माह समय है बाबू, ठीक है ना, मात्र पाँच माह समय है आप लोग के पास, ठीक है। ठीक है, थैंक यू सो मच।